और इस वक्त एक बड़ी खबर कॉंगरिस ने केंद्रो सरकार की नई पेंशन स्कीम यू-पी-स का विरोध किया है। उन्होंने पूशा कि पुरानी पेंशन स्कीम में क्या बुराइब थी? साथ ही ये भी कहा कि जब भी कॉंग्रिस की सरकार बनेगी तो पुरानी पेंशन स्कीम बहाल कर देंगे पेंशन स्कीम में क्या बुराई थी कमचारी तो ओल पेंशन स्कीम मांग रहा है आप न्यू पेंशन स्कीम लाए थे जिसको स्यूकार नहीं किया अब आप यूनिफाइट अरे नाम बदलने में तो भाजपा माहिर है हमारा ये कहना है कि हमें ओल पेंशन स्कीम चाहिए वो ब बहाल करने वरना जब हम सत्ता में आएंगे तो हम ओल्ड पेंशन स्कीम बहाल करेंगे बदलाव की मांग पर डॉक्टर सोमनाथ कमिटी ने अपने रिपोर्ट दी थी और सरकार ने कर्मचारियों की मांग को ध्यान में रखते हुए एंपियस में बदलाव का फैसला किया देशपर में सरकारी कर्मचारियों की तरफ से हमेशा मांग आती रही कि जो NPS स्कीम है उसमें सुधार किये जाए Unified Pension Scheme का Recommendation इस कमिटी ने किया और आज प्रदानमंत्रशी नरेंदर मोदी जी की अध्यक्षिता में Union Cabinet ने Unified Pension Scheme को अप्रूव किया है इसको अनुमोदित किया है और ये स्कीम अभी आने वाले समय में लागू होगी Unified Pension Scheme में पांच बड़े पॉइंट हैं जिन में पहला निश्चित पेंशन, दूसरी निश्चित पारिवारिक पेंशन, तीसरा नियुंतम पेंशन का प्रावधान, चौथा महंगाई का समायोजन और पांच वा ग्रेजुटी शामिल है पचीस साल की नौकरी करने वालों को इस स्कीम का पूरा लाव मिलेगा और ऐसे कर्मचारियों की नौकरी के अंतिम बारा महिनों में मिलने वाली बेसिक सेलरी का 50 फीस्दी पेंशन दी जाएगी जबकि 10 साल की नौकरी करने वालों को 10,000 रुपे पेंशन मिलेगी इसके लावा किसी भी कर्मचारी का निधन होने पर पेंशन की कुल रकम का 60 फीस्दी हिस्सा परिवार को मिलेगा इस पेंशन पर सरकारी कर्मचारीयों को महंगाई राहत यानी DR के आधार पर inflation indexation भी मिलेगा इसके लावा कर्मचारी के रिटार्मेंट के वक्त उसे एक मुश्ट राश भी मिलेगी सरकार की तरफ से बताया गया कि केंद्र सरकार के कर्मचारी ये खुद तैय कर सकेंगे कि वो NPS में बने रहें या UPS में शामिल हो ये योजना उन सभी पर भी लागू होगी जो 2004 के बाद NPS के तहट रिटार हो चुके हैं हाला कि यूनिफाइड पेंशन स्कीम एक अप्रेल 2025 से लागू होगी लेकिन 2004 से लेकर 31 मार्च 2025 तक NPS के तहट रिटार हो चुके सभी कर्मचारी भी इस योजना का फायरा ले सकेंगे उन्हें पिछले पेंशन मुक्तानों के समायूजन के बाद इस योजना का लाब मिलेगा केंदर सरकार ने कर्मचारियों के लिए UPS का एलान किया है अब आपको बता देते हैं NPS से कैसे अलग है Unified Pension Scheme Old Pension Scheme की तुलना भी करते हैं आपको और ये भी बताते हैं कि अगर OPS से इसके तुलना करते हैं तो ये कितना सही है आसान भाशा में समझे है Unified Pension Scheme की हर बात जी हाँ पहले OPS फिर NPS और अब ये UPS यानि Unified Pension Scheme अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये Unified Pension Scheme जिसको सरकार ने मंजूरी दी है वो NPS से कैसे अलग है और क्या सरकार Old Pension Scheme की तरफ जा रही है तो इसकी सफाई में आपको दे दूँ कि सरकार ने जिस Unified Pension Scheme को मंजूरी दी है उसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके तहट 50% आपकी Basic Salary का Pension मिलेगा इस बात की गारेंटी सरकार आपको दे रही है अब ये 50% जो है इसका Calculation कैसे होगा तो आपने Retire होने से पहले 12 महिने की जो आपकी Basic Salary रही है उसका Monthly Average Basic Salary निकाला जाएगा यानि ओसत निकाला जाएगा और फिर जो ओसत बैठेगा उसका 50% कम से कम आपको Pension मिले इस बात की गारेंटी Unified Pension Scheme के तहत कर दी गई है लेकिन इसमें एक शर्त है कम से कम आपकी नौकरी की अवधी 25 साल होनी चाहिए अब आप पूछें कि 25 साल से कम है तो क्या होगा तो अगर 25 साल से कम है उसी अनुपात में आपका Pension कम हो जाएगा लेकिन सरकार ने इस बात का खास ख्याल रखा है कि 10 साल तक किसी ने नौकरी कर ली है तो कम से कम 10,000 रुपे Monthly Pension मिलता रहा है यह सुनिशित कर दिया गया है Unified Pension Skim के तहट इसमें एक खास बाती है अगर आप यह सोच रहे हैं कि सरकार क्या Old Pension Skim को अपना रही है तो ऐसा नहीं है Old Pension Skim से इस Unified Pension Skim के तुलना ना करें क्योंकि Old Pension Skim के तहट पूरा Contribution सरकार दे रही थी NPS के तहट सरकार और Employee दोनों Contribution दे रहा था अभी Unified Pension Skim के तहट क्या है सरकार ने अपना Contribution बढ़ा दिया है लेकिन Employee का Contribution नहीं बढ़ा है Employee का Contribution जो 10% होता था हम आप जो Contribute 10% सरकारी नौकरी वाले कर रहे थे वो 10% ही Contribute करेंगे लेकिन सरकार जो है अब साड़े 18% का Contribution देगी तो यह Unified Pension Skim की खासियत है और दूसरी बाती है कि यह Unified Pension Skim जो साड़े 18% का Contribution सरकार दे रही है इसकी समिक्षा हर 3 साल पर की जाएगी और समिक्षा करके यह देखा जाएगा कि क्या यह 18% जो है इसको बढ़ाने की जवरत है क्या घटाने पर तो सकार विचार नहीं करेगी लेकिन इस समिक्षा के दौरान किसी भी सूरत में Employee का Contribution यानि कमचारी के Contribution बढ़ाने में विचार नहीं किया जाएगा या फिर कहें उसमें कोई छेड़ चार नहीं किया जाएगा अब यह जो Unified Pension Scheme यानि UPS है यह अगले कारोबारी साल से लागू हो रही है यानि 1 April 2025 से अब आप पूछेंगे कि जिन लोगों ने NPS को चुन लिया है नौकरी कर रहा है उनका क्या उनके लिए सरकार ने रहात दिये आप बिल्कुल ठगा हुआ महसूस ना करें अगर आप नौकरी कर रहे हैं NPS को चुन लिये हैं तो आप चाहें Unified Pension Scheme यानि UPS को आप यहां पर अपना सकते हैं अब UPS को अपनाने कि कोई समय सिमा नहीं है सरकार का मानना है कि 90% से ज़्यादा लोगों के लिए UPS फायदे मन्द है तो आप भी अपना तुलना कर लिजे और चाहें तो जब चाहें आप UPS में आ सकते हैं अब एक सवाल यह उठता है जिन लोगों ने 2004 के बाद Retirement लिया है NPS के तहत वो तो बिल्कुल ठगा महसूस कर रहे हैं कि हम तो रिटायर भी हो गए NPS ले लिया था अब क्या करें तो वहाँ भी सरकार ने बड़ी रहात दिये और यह कहा है कि 2004 के बाद NPS के तहत जो लोग रिटायर किये हैं वो अगर चाहते हैं तो उनिफाइड पेंशन इसकिम के तहत आ सकते हैं ऐसी सुरत में उनको एरियर का भुक्तान किया जाएगा जो एरियर बनेगा उस पर सरकार ब्याज भी देगी जो PPF यानि Public Provident Fund का जो ब्याज है वो ब्याज यहाँ पे दिया जाएगा तो यह सारी बाते हैं Unified Pension Skim के तहएग इसमें एक और बात है Family Pension अगर किसी Pension धारक की मृत्ति हो जाती है उस पर dependent रहते हैं तो परिवार को Family Pension दी जाएगी वो Family Pension अंतिम पेंशन जो पेंशन धारक ने लिया होगा उसका 60% के ब्रावर का दिया जाएगा एक और है कि जो लोग सुपर एन्वेट हो जाते हैं तो सुपर एन्वेट हो जाते हैं या फिर वैसी सूरत में सरकार क्या कर रही है कि आपको जो है सो अगर आपगया वियारस ले रहा है तो यहां ही बताते हुद्चन अगर साठ साल के उम्र में ही चालू होगा लेगी बांकि की सुधायओF !! और और एक और बात इसमें इंफलेशन इंडेक्सेशन भी शामिल किया गया है महंगाई जिस तरीके से बढ़ेगी जैसे डिये मिलता है मोज़धा कमचारियों को लिए वैसे वहां पर आपको डेलेंस रिलिफ यानि डियार की सुधा यहां पर की गई है इस पूरी व्यवस्था क के तहट जो है सो सरकार का मानना है कि एरियर के तौर पर गरीब 800 करोड़ों पर जाएगा और पहले साल में करीब 6250 करोड़ों पर जाएगा लागों के पहले साल में और हर साल यह रकम बदलती रहेगी लेकिन बिल्कुल अभी उनिफाइड पेंशन स्किम अगर आपने नप के तहट रिटायर कें तब भी आपे ले सकते हैं और 1 अपरेल 2025 से यह उनिफाइड पेंशन स्किम सरकार लागू करने जा रही है लेकिन इसको कते भी ओल्ड पेंशन स्किम से तुलना करने के कोशिच ना करें क्योंकि दोनों शर्तियां अलग-अलग हैं NPS से जरूर आप इ मुझे लगता है कि जाहित और पे उनिफाइड पेंशन स्किम कई मैनों में काफी ज़्यादा बहतर हैं